Hey guys, welcome to use of time by anupriya anand. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है use of time by anupriya anand में। चलते हैं आज की इंपॉर्टेंट general awareness की ओर। हर रोज़ सुबह छः बजे मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर और हर रोज़ शाम आठ बजे मोस्ट इंपॉर्टेंट general awareness की क्लास होती है। अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। देखिए सवाल नंबर वन, बौद्ध धर्म ने, क्वेश्चन नंबर वन देखिएगा, बौद्ध धर्म ने समाज के दो वर्गों को अपने साथ जोड़कर एक महत्वपूर्ण प्रभाव छोड़ा। ये वर्ग थे कौन? ऑप्शन देखिएगा, एक वणिक एवं पुरोहित, ऑप्शन दो साहूकार एवं दास, ऑप्शन तीन योद्धा एवं व्यापारी, ऑप्शन चार स्त्रियां एवं शूद्र। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर चार, जी हाँ, स्त्रियां एवं शूद्र। बौद्ध धर्म ने समाज के दो वर्गों को अपने साथ जोड़कर एक महत्वपूर्ण प्रभाव छोड़ा। ये वर्ग थे स्त्रियां एवं शूद्र, याद रखना है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, सवाल नंबर दो ध्यान से देखिए। मुस्लिम लीग की स्थापना किस वर्ष हुई थी? ऑप्शन देखिएगा, एक उन्नीस सौ, दो उन्नीस सौ पाँच, तीन उन्नीस सौ छः या ऑप्शन नंबर चार उन्नीस सौ दो। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन, जी हाँ, उन्नीस सौ छः। मुस्लिम लीग की स्थापना कब, किस वर्ष हुई थी? तो उन्नीस सौ छह में, याद रखना है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, सवाल नंबर तीन ध्यान से देखिए। प्रसिद्ध फारसी त्योहार नौ नौरोज का प्रवर्तन किसने किया था? ऑप्शन देखिएगा, एक Alauddin Khilji, option B Iltutmish, option option तीन फिरोज तुगलक या ऑप्शन नंबर चार बलबन। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर चार, जी हाँ, अलाउद्दीन, सॉरी, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर चार बलबन। जी हाँ, ऑप्शन नंबर चार सही है, बलबन, याद रखना है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, सवाल नंबर चार, क्वेश्चन नंबर फोर ध्यान से देखिए। प्राचीन काल में स्रोत सामग्री लिखने के लिए प्रयुक्त भाषा थी कौन सी? ऑप्शन देखिएगा, एक संस्कृत, दो पाली, तीन ब्राह्मणी या चार खरोष्ठी। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो, जी हाँ, पाली। प्राचीन काल में स्रोत सामग्री लेखन के लिए प्रयुक्त किस कौन सी भाषा थी? तो पाली, याद रखना है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव ध्यान से देखिए। रोमन साम्राज्य के साथ भारत का व्यापार रोम पर किसके द्वारा आक्रमण के साथ समाप्त हो गया? ऑप्शन देखिएगा, एक अरबों द्वारा, दो हंगोरियाइयों द्वारा, ऑप्शन तीन हूनों द्वारा या ऑप्शन नंबर चार तुर्कों द्वारा। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन, जी हाँ, हूनों द्वारा। रोमन साम्राज्य के साथ भारत का व्यापार रोम पर किसके द्वारा किसके द्वारा आक्रमण के साथ समाप्त हो गया? तो हूनों द्वारा, याद रखना है। देखिए सवाल नंबर छह ध्यान से, आइन ए अकबरी का लेखक है कौन? ऑप्शन देखिएगा, एक अबुल फजल, ऑप्शन दो अल बिरूनी, ऑप्शन तीन फरिश्ता या ऑप्शन नंबर चार अमीर खुसरू। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक, जी हाँ, अबुल फजल। I N Akbari का लेखक है अबुल फजल, याद रखना है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, सवाल नंबर सात ध्यान से देखिए। प्रसिद्ध क्रांतिकारी गीत सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है इसकी रचना किसने की थी? ऑप्शन देखिएगा, एक भगत सिंह, दो खुदीराम बोस, तीन चंद्रशेखर आजाद या ऑप्शन नंबर चार राम प्रसाद बिस्मिल। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर चार। जी हाँ, राम प्रसाद बिस्मिल ने कहा गया है कि प्रसिद्ध क्रांतिकारी गीत सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, इसकी रचना किसने की थी? तो राम प्रसाद बिस्मिल ने, याद रखना है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, सवाल नंबर आठ, क्वेश्चन नंबर एट, ध्यान से देखिए। अगर आप पिछले वीडियो को मिस कर चुके हो तो आई बटन पे देख सकते हो और नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है। डेली छः बजे करंट अफेयर, हर रोज शाम आठ बजे general awareness की क्लास होती है use of time by Anupriya Anand में। देखिए सवाल नंबर आठ, भारत का पहला वायसराय था क्या? ऑप्शन देखिएगा, एक लॉर्ड कैनिंग, ऑप्शन दो लॉर्ड हार्डिंग या ऑप्शन नंबर तीन लॉर्ड डलहौजी या ऑप्शन नंबर चार लॉर्ड एलिंगन। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक। जी हाँ, लॉर्ड कैनिंग, भारत का पहला वायसराय था लॉर्ड कैनिंग, याद रखना है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, सवाल नंबर नौ, ध्यान से देखिए। प्रसिद्ध गिर वन कहाँ स्थित है? एक देखिएगा मैसूर, ऑप्शन दो कश्मीर, ऑप्शन तीन गुजरात या ऑप्शन नंबर चार केरल। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन, जी हाँ गुजरात। प्रसिद्ध गिर वन कहाँ स्थित है? तो गुजरात में, याद रखना है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, सवाल नंबर दस, ध्यान से देखिए। फ्रेंड्स आप अगर मुझे ट्विटर, फेसबुक, इंस्टा पे फॉलो करना चाहते हो तो मेरे चैनल में अबाउट सेक्शन में जा कर के चेक कर सकते हो, वहाँ पर मैंने लिंक डाल रखी है। और आप टेलीग्राम पे भी मुझे सब्सक्राइब कर सकते हो, वहाँ पर use of time by Anupriya Anand search करोगे तो मिल जाएगा, और नहीं तो मेरे अबाउट सेक्शन में जा कर के आप मुझे टेलीग्राम, ट्विटर, इंस्टा और फेसबुक पे फॉलो कर सकते हो। तो देखो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर टेन, वाणिज्यिक स्तर पर रबड़ का उत्पादन भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य समूह में होता है? ऑप्शन देखिएगा, एक महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश, ऑप्शन दो Kerala, Tamil Nadu, Karnataka, option number तीन सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, ऑप्शन नंबर चार उड़ीसा, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो, जी हाँ केरल, तमिलनाडु, कर्नाटक, ऑप्शन नंबर दो इसका सही आंसर है, याद रखना है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, सवाल नंबर ग्यारह, ध्यान से देखिए। सूर्य का पृष्ठीय तापमान आंका गया है कहाँ? ऑप्शन देखिएगा, मतलब सूर्य का पृष्ठ तापमान आंका गया है कितना? तो ऑप्शन देखिएगा, एक छह हजार डिग्री सेल्सियस, ऑप्शन दो बारह हजार डिग्री सेल्सियस, ऑप्शन तीन अठारह हजार डिग्री सेल्सियस या ऑप्शन नंबर चार चौबीस हजार डिग्री सेल्सियस। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक, जी हाँ छह हजार डिग्री सेल्सियस इसका सही आंसर है, याद रखना है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, सवाल नंबर बारह, ध्यान से देखिए। निम्नलिखित में से किस ग्रह का कोई चांद नहीं? ऑप्शन देखिएगा, एक मंगल, दो नेपट्यून या नेपच्यून या तीन बुध या ऑप्शन नंबर चार प्लूएट प्लूए। तो देखिए दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन, जी हाँ बुध। कहा गया है कि किस ग्रह का कोई चांद नहीं, तो बुध का, याद रखना है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, सवाल नंबर तेरह, ध्यान से देखिए। भारत का मानक समय ग्रीनविच मध्यम समय से आगे है या पीछे है और कितने घंटे? तो ऑप्शन देखिएगा, एक पाँच घंटे आगे है, ऑप्शन दो चार घंटे पीछे है, ऑप्शन तीन चार घंटे आगे है या ऑप्शन नंबर पाँच पाँच घंटे पीछे है। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक। जी हाँ, पाँच घंटे आगे है। भारत का मानक समय ग्रीनविच मध्य से मध्य समय से पाँच घंटे आगे है, याद रखना है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, सवाल नंबर चौदह। ध्यान से देखिए, काले वन पाए जाते हैं क्या में? ऑप्शन देखिएगा, एक फ्रांस में, दो जर्मनी में, तीन चेकोस्लोवाकिया में या ऑप्शन नंबर चार रोमानिया में। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो। जी हाँ, जर्मनी में काले वन पाए जाते हैं। कहाँ में? तो जर्मनी में, याद रखना है। आप पिछले वीडियो को आई बटन पे देख सकते हैं, मैं बार बार बता रही हूँ, अगर मिस कर चुके हो तो, और नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है। और जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया, देखिए साइड में रेड कलर में लिखा होगा सब्सक्राइब, आप उसे दबाकर सब्सक्राइब कर लें और बगल में एक बेल आइकन दिख रहा होगा ऐसा, तो आप उसे अगर प्रेस करेंगे तो मेरे द्वारा डाली गई सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच जाएगी। चलिए देखते हैं सवाल नंबर चौदह, सॉरी सवाल नंबर चौदह तो देख चुके हैं, चलते हैं पंद्रह नंबर की ओर। पृथ्वी अपने अक्ष पर कितनी आनित पर घूमती है? आन, आन, आंती पर घूमती है। ऑप्शन देखिएगा, एक तेईस, ऑप्शन दो देखिएगा दो हजार दो सौ बहत्तर डिग्री, ऑप्शन तीन दो हजार एक सौ बयालीस डिग्री, ऑप्शन नंबर चार बीस डिग्री। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक। जी हाँ फ्रेंड्स, ये सारे ऑप्शंस गलत हैं, एक्चुअली ये मिसटाइप हो गया था, ये सारा ही रॉन्ग है। इसका सही आंसर होगा, देखिए इसका सही आंसर क्या होगा, साढ़े तेईस डिग्री। जी हाँ, वन बाई टू डिग्री, ये सही है, ये सारा रॉन्ग है ऑप्शन, ये मिस टाइप हो गया, इसलिए आपको ये याद नहीं रखना है। ओके, साढ़े तेईस डिग्री ये याद रखना है। मैं यहाँ पर फिर से लिख दे रही हूँ, आप ध्यान से देख सकते हैं, ये सारा रॉन्ग है, इसे बिल्कुल भी ध्यान में नहीं रखना है, ये सारा रॉन्ग है, मिस टाइप हो गया एक्चुअली मुझसे। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, सवाल नंबर सोलह, ध्यान सोलह ध्यान से देखिए। निम्नलिखित में से कौन सा पोताश्रय प्राकृतिक पोताश्रय नहीं है? ऑप्शन देखिएगा, एक चेन्नई, दो मुंबई, तीन कोचीन या चार पारादीप। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक, जी हाँ चेन्नई। कहा गया कि निम्नलिखित में से कौन सा पोताश्रय प्राकृतिक पोताश्रय नहीं है, तो चेन्नई, याद रखना है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, सवाल नंबर सत्रह, ध्यान से देखिए। कुछ पौधों के बीज अंकुरित नहीं हो पाते यदि वे फल भक्षी पक्षियों के पाचन क्षेत्र में ना गुजरे, इसका कारण है क्या? ऑप्शन देखिएगा, एक शीत निष्क्रियता, ऑप्शन दो बीज आवरण अपरागम्यता, ऑप्शन तीन अनुवर्णता या ऑप्शन नंबर चार कायिक जनन। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो, जी हाँ, बीज आवरण अपरागम्यता। कहा गया कि कुछ पौधों के बीज अंकुरित नहीं हो पाते यदि वे फल भक्षी पक्षियों के पाचन क्षेत्र से ना गुजरे। इसका कारण है बीज आवरण परागम्यता, याद रखना है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, सवाल नंबर अठारह, ध्यान से देखिए। गन्ने में सुक्रोज की मात्रा कम हो जाती है। ऑप्शन देखिएगा, एक यदि पादप के वृद्धि की अवधि के दौरान भारी वर्षा हो जाए। ऑप्शन दो यदि पकने की अवधि के दौरान पाला पड़ जाए। ऑप्शन तीन यदि पादप की वृद्धि की अवधि के दौरान तापमान में उतार चढ़ाव हो। या ऑप्शन नंबर चार यदि पकने के समय के दौरान उच्च तापमान हो। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो, जी हाँ, यदि पकने की अवधि के दौरान पाला पड़ जाए तो गन्ने में सुक्रोज की मात्रा कम हो जाती है, याद रखना है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, सवाल नंबर उन्नीस, ध्यान से देखिए। निम्नोक्त पुरस्कारों में से किसे यूनेस्को द्वारा प्रारंभ किया गया? ऑप्शन देखिएगा, एक अंतर्राष्ट्रीय मेल मिलाप के लिए नेहरू पुरस्कार, ऑप्शन दो कलिंग पुरस्कार, ऑप्शन तीन अर्जुन पुरस्कार या ऑप्शन नंबर चार नोबेल पुरस्कार। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो, जी हाँ, कलिंग पुरस्कार, याद रखना है। कहा गया कि निम्नोक्त में निम्नोक्त पुरस्कारों में से किसे यूनेस्को द्वारा प्रारंभ किया गया है? तो कलिंग पुरस्कार। कौन से पुरस्कार को? कलिंग पुरस्कार को याद रखना है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, सवाल नंबर बीस, ध्यान से देखिए। योग्यतम की उत्तरजीविता की संकल्पना का समर्थन सबसे पहले किया था किसने? ऑप्शन देखिएगा, एक ओपेरिन ने, ऑप्शन दो डार्विन ने, ऑप्शन तीन स्पेंसर ने या ऑप्शन नंबर चार हैकल ने। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो, जी हाँ, डार्विन ने, याद रखना है। योग्यतम की उत्तरजीविता की संकल्पना का समर्थन सबसे पहले किया था डार्विन ने, याद रखना है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, सवाल नंबर इक्कीस, ध्यान से देखिए। विटामिन डी की कमी से बच्चों में कौन सा रोग हो जाता है? ऑप्शन देखिएगा, एक बेरी बेरी, दो पेलेग्रा, ऑप्शन तीन रिकेट्स या ऑप्शन नंबर चार स्कर्वी। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन, जी हाँ, रिकेट्स। विटामिन डी की कमी से बच्चों में रिकेट्स की रोग हो जाते हैं, इसलिए याद रखना है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, नंबर बाईस, ध्यान से देखिए। पुरुष में गुणसूत्र की सामान्य संख्या होती है कितनी? ऑप्शन देखिएगा, एक बयालीस, दो इकतालीस, तीन छियालीस या चार अड़तालीस। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन, जी हाँ, फोर्टी सिक्स छियालीस। पुरुषों में, पुरुष में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? तो छियालीस, याद रखना है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, सवाल नंबर तेईस, ध्यान से देखिए। स्कर्वी रोग किस विटामिन के कारण होता है, कमी के कारण? ऑप्शन देखिएगा, एक A, option B K, option C sorry option number तीन सी या ऑप्शन नंबर डी ऑप्शन नंबर चार विटामिन बी ट्वेल्व। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन। जी हाँ, विटामिन सी की कमी के कारण कौन सा ये होता है? स्कर्वी रोग होता है। किसके कारण? तो विटामिन सी की कमी के कारण, याद रखना है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, सवाल नंबर चौबीस, ध्यान से देखिए। निम्नलिखित में से अधिक जलन किससे पैदा होती है? ऑप्शन देखिएगा, एक उबलता हुआ पानी, ऑप्शन दो गर्म पानी, ऑप्शन तीन भाप या ऑप्शन नंबर चार पिघलती हुई प्लावी बर्फ। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन, जी हाँ, भाप। कहा गया है कि निम्नलिखित में से सबसे अधिक जलन किससे पैदा होती है? तो भाप से, इससे सबसे अधिक ज़्यादा जलन पैदा होती है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, नंबर पच्चीस, ध्यान से देखिए। वायुमंडलीय दाब में सहसा पतन किस बात का संकेत है? ऑप्शन देखिएगा, एक साफ मौसम का, ऑप्शन दो तूफान का, ऑप्शन तीन वर्षा का या ऑप्शन नंबर चार शीतल मौसम का। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो, जी हाँ, तूफान का। वायुमंडलीय दाब का सहसा पतन किस बात का संकेत है? तो तूफान का, याद रखना है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। फ्रेंड्स मैं फिर से कह रही हूँ, जो लोग पहली बार विजिट कर रहे हैं सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, क्योंकि अगर आप लाइक करते हैं तो मुझे मोटिवेशन मिलती है, आगे वीडियो लाने में रुचि होती है और खुशी भी होती है। एंड प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा। एंड फ्रेंड्स चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं आप तो use of time by anupriya anand को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। और खास करके जो लोग कोई कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, कोई फ्रेंड्स है, रिलेटिव है या ग्रुप में कॉन्टैक्ट में कोई भी लोग हैं, तो उन तक ये वीडियो जरूर शेयर कर दीजिए। नंबर पच्चीस ध्यान से देखिए, वायुमंडलीय दाब में सहसा पतन किस बात का संकेत है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो, जी हाँ, तूफान का, याद रखना है, ये मैंने बता रखा था अभी। चलिए देखिए सवाल नंबर छब्बीस, हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम की व्याख्या सबसे पहले किसने की थी? ऑप्शन देखिएगा, एक डाल्टन, दो एविन श्रोडिंजर, ऑप्शन तीन नील्स बोर या ऑप्शन नंबर चार रदरफोर्ड। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन, जी हाँ, नील्स बोर ने हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम की व्याख्या सबसे पहले की थी। किसने? तो नील्स बोर ने, याद रखना है। देखिए सवाल नंबर सत्ताईस, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, ध्यान से देखिए। द्रव्यों में चुंबकत्व का कारण होता है क्या? ऑप्शन देखिएगा, एक शांत इलेक्ट्रॉन, ऑप्शन दो इलेक्ट्रॉनों की वर्तुल गति, ऑप्शन तीन शांत प्रोटॉन या ऑप्शन नंबर चार सभी शांत न्यूट्रॉन। दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो, जी हाँ, इलेक्ट्रॉनों की वर्तुल गति। द्रव्यों में चुंबकत्व का कारण होता है इलेक्ट्रॉनों की वर्तुल गति, याद रखना है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, नंबर अट्ठाईस, ध्यान से देखिए। निम्नलिखित में से किसको लाल ग्रह कहा जाता है? ऑप्शन देखिएगा, एक शुक्र, दो बुध, तीन मंगल या चार बृहस्पति। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन, जी हाँ, मंगल। निम्नलिखित में से किसको लाल ग्रह कहा जाता है? तो मंगल ग्रह को, याद रखना है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, नंबर उनतीस, ध्यान से देखिए। मानव की आंख में निकट दृष्टि को ठीक किया जा सकता है किसके, क्या का प्रयोग करके? ऑप्शन देखिएगा, एक सही उत्तल लेंस का प्रयोग करके, ऑप्शन दो सही अवतल लेंस का प्रयोग करके, ऑप्शन तीन सही सिलिंड्री सिलिंड्री लेंस का प्रयोग करके, ऑप्शन नंबर चार सही द्विफोकसी लेंस का प्रयोग करके। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो, जी हाँ, सही अवतल लेंस का प्रयोग करके मानव के आंख के निकट दृष्टि को ठीक किया जा सकता है। किसका प्रयोग करके? तो सही अवतल लेंस का प्रयोग करके। याद रखना है, अगर किसी के आंख में प्रॉब्लम है तो वो डॉक्टर के पास जाएंगे और उसको निकट दृष्टि को किससे ठीक किया जा सकता है? तो अवतल लेंस के प्रयोग से। याद रखना है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, सवाल नंबर तीस, ये हमारा अंतिम प्रश्न है। जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, पहली बार विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। जिन्होंने सब्सक्राइब कर लिया वो बहुत फ़ायदे में और उनको मेरी तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच. और लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट करके प्लीज़ मुझे बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा। देखिए सवाल नंबर तीस, तारों के टिमटिमाने का क्या कारण है? ऑप्शन देखिएगा, एक प्रकाश का परिक्षेपण, ऑप्शन दो पूर्ण आंतरिक परावर्तन, ऑप्शन तीन वायुमंडलीय परावर्तन या ऑप्शन नंबर चार वायुमंडलीय अपवर्तन। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर चार वायुमंडलीय अपवर्तन। तारे के टिमटिमाने का कारण है क्या? तो वायुमंडलीय अपवर्तन। ये थी हमारी आज की वीडियो। वीडियो अच्छा लगा हो तो जरूर लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो फ्रेंड्स। अपने दोस्तों को शेयर जरूर कर देना ये वीडियो, खास करके वीडियो जरूर शेयर कर देना। आप, मैं फिर से बोल रही हूँ, आप मेरे चैनल के अबाउट सेक्शन में जा करके देख सकते हो, वहाँ पर आप मुझे टेलीग्राम, ट्विटर, इंस्टा और फेसबुक पर फॉलो कर सकते हो। टेलीग्राम पे भी daily most important current affair, general awareness मिलेगा आपको, और फेसबुक, इंस्टा और ट्विटर पर भी आप मुझे फॉलो कर सकते हो। Thank you friends, thanks for watching my video.